नमस्कार धार्मिक मान्याताओं के अनुसार धन्वंत्री महान चिकिस्यक के रोप में जाने जाते हैं। इन्हें भगवान विश्णु का अवतार माना जाता है। समद्र मंत्र के दौरान धन्वंत्री का प्रिथी लोग में अवतरन हुआ था। पुरानों के अनुसार शरत पुर्णिमा को चंद्रमा, कार्तिक द्वादशी को काम देरुगाय, त्रैयोदशी को धन्वंत्री, चतुरदशी को कालिमाता और अमावस्या को मा भगवती लक्ष्मी जी का सागर भावस उत्पत्ति माना जाता है। इसलिए दिपावली के दो दिन पूर्वक, धन्तेरस के दिन भगवान धन्वंत्री का जन्म दिवस के रूप में मराया जाता है। आरोग्य प्राप्ति हेतु भगवान धन्वंत्री का पौरानिक मंत्र इस प्रकार है। ओम नम भगवते महा सुदर्शनाय वासुदेवाय धन्वंत्रे अम्रित कलश हस्ताय सर्व भयविनाशाय सर्व रोगनिवारणाय त्रिलोग पताय त्रिलोग नताय श्री महा विष्णू स्वरूप श्री धन्वंत्री स्वरूप श्री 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 औशत चक्र नार नम्य। अरफात, परमभगवान, जिने सुदर्षन वासुदे धन्वंत्री कहते हैं, जो अम्रित कलश लिये हैं, सर्वभय नाशक हैं, सर्व रोग नाश करते हैं, तीनों लोखों के स्वामी है और उनका निर्वा करने वाले है उन विश्णु सुरूप धनवंतरी को साधर नमन है झाले है ऑक लाले हैं झाले है को सुरूप थाइना झाल झाल